नमस्कार दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग, मैं डॉक्टर सुप्रीद प्रोवर्ष शर्मा, अभिशीक वास्पिटल, मोध्य डूंडी रोड से, आज आप सबसे TMJ एनकायलोसिस के विशेय पर बात करने जा रहे हूं, TMJ जिसकी पूरी फुर्फॉर्म है, टेंपोरो मैंडिविलर जॉइंट, इसके एनकायलोसिस के बारे में, आज आपको बताऊंगी, TMJ हमारे बोडी के किसी भी नॉर्मल जॉइंट की तरह होता है, जो हमारे निचले जबडे का मूव्मिन्ट पमिट करता है, अब एनकायलोसि TMJ हमारे शरीर का एक हिस्सा है, जो यहाँ पर होता है, यह जॉइंट हमारे निचले जबडे की हड़ी और हमारे सिर्की हड़ी से मिलकर बनता है, यह जॉइंट हमारे जबडे का खुलना, हमारे जबडे का side to side मूव होना पमिट करता है, इस जॉइंट के एनकायलोस हो जान की हड़ी में कोई बोनी यूनियन हो जाए या किसी फऐरिस जो की वास sarc Simmons की बाचर रह टिपन जाए वह सकता है बोनी यूनियन जो होता है वह most commonly जैने बच्चों में पाया जाता है जैसे बच्चा गिरते हैं या किसी और प्रकार का ट्रॉमा होता है जो मेंली यहां पर गिरने से होता है जिसकी वज़ासे डारेक्ट इंपक्त जिसको हम mechanically counter-loop phenomenon बोलते हैं वो यहां पर पढ़ता है यहां पर बच्चे जब बढ़ रहे होते हैं growing age में उनका जो बहुत हलका होता है जो यहां पर निचले जबड़े की हड़ी होती है बहुत सौफ्ट होती है जिसकी वजा से यहां पर खून इकठा होने के बाद जो हड़ी को बनाने वाले सेल्स होते हैं वो एक्ट करते हैं और यहां पर एक हड़ी का जोड बना देते हैं जो हमारे जबड जबडे की काम करने की capability effect होती है। आपका अगर joint यहाँ पर block हो जाए तो आपको मूग खोलने में दिक्कत होगी। मूग खोलने में दिक्कत होगी। साथ में अगर एक तरीके का एक site का joint blocked है तो उस site की growth effect होगी। जिससे आपकी बच्चे को या किसी बड़े में भी यह चीज पाई जा सकती है। जो कि मेली infections की वज़ा से दे सकती है। तो हम बात कर रहे थे अगर बच्चों में यह चीज हो तो क्या होता है। बच्चों की growing age के साथ अगर एक site की हड़ी let's say left side की हड़ी effect होती है। तो क्या होता है एक चीज जिसको हम बोलते है facial asymmetry वो होने लग जाती है जिससे आपका मूँ टेढ़ा appear करने लग जाता है। अगर यही चीज बढ़ो में हो तो हम यह facial asymmetry तो avoid कर सकते हैं लेकिन आपके lower जबडे का movement जो की motion permit करता है आपका मूँ खोलना permit करता है वो सब obstruct करता है। इसलिए इस चीज को treat करना बहुत बहुत जरूरी है। और एक चीज में बताना चाहूंगे यहाँ पर अगर बच्चों में आपके दोनों joints affected हों तो उनको सांस लेने में भी तकलीफ पाई जा सकती हैं जिसको हम obstructive sleep apnea बोलते हैं जिसके वजा से उनके सांस लेने की जो नली होती है। यह चोटा जबड़ा होने के कारण आपकी जुबान होती है वो पीछे चली जाती है। इसलिए उनको सांस लेने में तकलीफ होने लग जाती है। इसलिए यह procedure आपके लिए life saving बन सकता है। और इस बारे में बात करते हुए मैं आपको बताऊंगी कि इसको हम कैसे डाइगनोस करते हैं। इन पेशन्स को आप तहले clinically एक्जामिन करके बताया सकते हैं तो आपकी appearance से ही कि इनको TMJ-Ankylosis है या नहीं। उसके बाद हम other radiological interventions जैसे CT scan या orthopantonomogram की through डाइगनोस करते हैं जो कि एक OPG X-ray होता है। वहाँ पर आगर आपकी हड़ी का union है वो बड़ो को जिस भी age में पाया जाए इसको treat करने के ये एक operation जरूरी होता है। इस operation में आपकी हड़ी जो आपके lower जबडे और आपके सिर की हड़ी के बीच में एक जो हड़ी बन गई है उसको निकाला जाता है। एक इतना sufficient gap बनाया जाता है कि ये हड़ी दुबारा पापस में ना जुट सके। आप इतना मुझ खोल के देखते हैं कि जो normal नहीं तो at least near normal mouth opening जिसे हम बोलते हैं कि around 30 mm या 33 mm की अच्छीव की जा सके। उसके बार ये देखने के लिए कि ये दुबारा दो हड़ी ना जुडे हम इसमें एक interpositional grafting या जो कोई भी आपकी body की ही एक muscle हो स करता है या आजकल बहुत सारे नई आधुनिक टक्नीकों के साथ एक materials आ गए हैं जैसे silicon या और बहुत तरह की materials available हैं जिनको आप बहां पर place कर सकते हैं ताकि ये हड़ी दुबारा ना जुडे लिकिन दोस्तों सिर्फ operation तक हमारे treatment की प्रख्या सीमित नहीं है इस operation के बाद ह क्योंकि इस हड़ी में वापस जुड़ने की शमता है और अगर आप ये exercise नहीं की तो ये हड़ी वापस जुड़कर पूरा का पूरा operation जिससे आपकी महनत और हमारी महनत दोनों की महनत को असफल कर सकती हैं इसलिए मेरा आप से ये निवेदिन है या मैं आपको ये चीज जबड़ा छोटा दिख रहा है नीचे का जबड़ा स्पेशली जिसको मुझ खोलने में तकलीफ हो रही है खाना खाने में तकलीफ हो रही है या पुराना किसी ट्रॉमा या चोट की हिस्ट्री है तो उसे अभिशेग होस्पिटल मोती डूंगरी रोड लेकर आएं जहां प अभिशेग होस्पिटल मोती डूंगरी रोड पर रेफर करें जहां पर एडिक्वेट प्लासिक सर्जन्स एंड माचलोफेशल सर्जन्स के द्वारा उनका इलाज पॉसिबल है आप हमें 98290-13567 या 0141-2625-110 पर कॉंटाक्ट करें तैंक यू